केंत्रिय मंत्री मंडल के मेरे सयोगी श्री हर्दीप सींपूरी जी दिल्ली के मुख्य मंत्री श्रिमान अर्विन केजरिवाल जी डियमार्सी के मैनेजिंग डारेटर स्री मंगू सींजी देश में चल रही मेट्रो परियोजनाओ के वरिष्ट पदारी कारिकान और मेरे प्यारे भाईयों और बहनों मुझे आज से लगभग तीन साल पहले मेजेंटा लाइन के उद्गार्णन का सौभागे मिला था आज फिर इसी रूट पर देश की पहली पूरी तरह से आटोमेटेड मेट्रो जिसको हम बोल चाल की भाषा में ड्राइवर लेस मेट्रो भी कहते हैं इसका उद्गार्णन करने का आउसर मिला यह दिखाता है कि भारत कितनी तेजी से स्मार्ट सिस्टम की तरफ आगे बढ़ रहा है आज नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड इससे भी दिल्ली मेट्रो जूड रही है पिछले साल अमदाबाद से इसकी शुरुवात होई थी आज इसका विस्तार दिल्ली मेट्रो की एरपोर्ट एक्स्प्रेस लाइन में हो रहा है आज का यह आयोजन अर्बन डेवलप्मेंट को अर्बन रेडी और फ्यूचर रेडी करने का प्रयास है साथियों भविश्य की जरुरतों के लिए देश को आज तयार करना आज काम करना यह गवननस का एहम दाईत्व है लेकिन कुछ दसक पहले जिए शहरी करन अर्बनाइजेशन का असर और अर्बनाइजेशन का भविश्य दोनों ही बिलकुल साब था उस समय एक अलग ही रविया देशने देखा बविश्य की जरुवतों को लेकर उतना ध्यान नहीं था आदे अदूरे मन से काम होता था ब्रह्म की स्थिती बनी रहती थी उस समय तेजी से शहरी करन हो रहा है लेकिन इसके आप्तर इफेक्ट से निपटने के लिए हमारे शहरों को उतनी तेजी से तयार नहीं किया गया परणाम ये हुआ कि देश के बहुत से हिस्सों में शहरी इंफास्ट्रक्चर की मांग और पूर्ती में बहुत ज़्यादा अंतर आ गया साथियों इस सोच से अलग आधुनिक सोच ये कहती है शहरी करन को चुनावती नम मानकर एक आउसर की तरह इस्तिमाल किया जाए एक ऐसा आउसर जिसमें हम देश में बहतर इंफास्ट्रक्चर बना सकते हैं एक ऐसा आउसर जिसमें हम इज आफ लिविंग बढ़ा सकते हैं सोच का ये अंतर शहरी करन के हर आयाम में दिखता है देश में मेट्रो रेल का निर्मान भी इसका एक उदारा है दिल्ली में ही मेट्रो की चर्चा बर्सों तक चली लेकिन पहली मेट्रो चली अटल जी के प्रयासों से यहां तो मेट्रो सर्विस के इतने एक्सपर्स इस कारकम में जुड़े हैं वो भी इसे भली भाती जानते हैं कि मेट्रो निर्मार की क्या स्थिती थी साथियों साल 2014 में जब हमारी सरकार बनी उस समय सिर्फ पाँच शहरों में मेट्रो रेल थी आज 18 शहरों में मेट्रो रेल टी सेवा है वर्थ 2025 तर हम इसे 25 से ज़्यादा सहरों तक विस्तार देना वाले हैं साल 2014 में देश में सिर्फ 248 किलो मेट्रो रेल अपरेशन थी आज ये करीब 3 गुनी यहने 700 किलो मेट्र से ज़्यादा है वर्थ 2025 तक हम इसका विस्तार 1700 किलो मेट्र तक करने का प्यास कर रहे हैं साल 2014 में मेट्रो पर सबारी करने वालों के संख्या 17 लाग प्रति दिन थी अब ये संख्या 5 गुना बढ़ गई है अब 85 लाख लोग हर दिन मेट्रो से सबारी करते हैं याद रखिए ये सिर्फ आकड़े नहीं हैं ये करोडो भारतियों के जीवन में आ रही इस अब लिविंग के प्रमान है ये सिर्फ इट पत्थर कंक्रीट और लोहे से बने इंफासेक्टर नहीं बलकि ये देश के नागरी को देश के मिडल कास की आकांग्षा पूरा होने के साक्ष है साथ क्यों आखिर ये परिवर्तान ये बढ़लाव आया कैसे हैं बीरोक्रसी वही हैं लोग वही हैं फिर कैसे इतना तेज काम हुआ इसकी वज़े ये ही रही कि हमने शहरी करोण को चुनोती नहीं बलकि अवसर के रुपे देखा हमारे देश में पहले कभी मेट्रो को लेकर कोई नीती ही नहीं थी कोई नेता कहीं वाइदा कराता था कोई सरकार किसी को संतुष करने के लिए मेट्रो का एलान कर देती थी हमारी सरकार ने इस एड़ो की जम से बहार आ करके मेट्रो के सबन में पॉलिसी भी बनाई और उसे चौत अर्फार रणनिति के साथ लागूपी किया हमने जोर दिया स्थानिय मांग के हिसाब से काम करने पर हमने जोर दिया स्थानिय मानकों को बढ़ावा देने पर हमने जोर दिया मेकिन इंडिया के ज्यादा से ज्यादा विस्तार पर हमने जोर दिया आधुनिक टे आप में से अधिकाउश लोग ये जानते हैं कि देश के अलग-अलग शेहरों की अलग-अलग आवशक्ता हैं, अलग-अलग आकांग्षाएं और अलग-अलग चुनोतियां होती हैं। अगर हम एकी फिक्स मॉडल बना कर मेट्रो रेल का संचालन करेते तो तेजी से विस्तार संबभी नहीं था। हमने ध्यान दिया कि मेट्रो का विस्तार, ट्रांस्पोर्ट के आधुनिक तोर तरीकों का इस्तवाल, शेहर के लोगों की जरुरतों और वहां की प्रोफेशनल लाइफ स्टाइल के हिसाब से होना चाहिए। यही वज़े हैं कि अलग-अलग सहरों में अलग-अलग तरही अलग-अलग प्रकार की मेट्रो रेल पर काम हो रहा है। मैं आपको कुछ उदान देता हूँ। RRTS यानि Regional Rapid Transition System दिल्ली मेरट, RRTS का शांदार मोडल दिल्ली और मेरट की दूरी को घटा कर एक गंटे से भी कम कर देगा। Metro Light उन शहरों में जहां यात्री संख्या कम है वहां Metro Light बरजन पर काम हो रहा है। यह सामान्य Metro की 40% लागत से ही तयार हो जाती है। Metro Neo जिन शहरों में सवारिया और भी कम हैं वहां पर Metro Neo पर काम हो रहा है। यह सामान्य Metro की 25% लागत से ही तयार हो जाती है। इसी तरह है Water Metro यह भी Out of the Box सोच का उदान है। जिन शहरों में बड़ी Water Bodies हैं वहां के लिए अब Water Metro पर काम किया जा रहा है। इससे शहरों को बहतर Connectivity के साथ ही उनके पास मौजुद विपों के लोगों को लास्ट माई Connectivity का लाप मिल सकेगा। कोची में यह काम तेजी से चल गहा है। और सात्यों हमें ये भी ध्यान रखना है कि मेट्रो आज सिर्फ सुविदा संपन पब्लीक ट्रांस्पोर्ट का माध्यमभर नहीं है। ये प्रदूशन कम करने का भी बहुत बड़ा जरिया है। मेट्रो नेट्वर्क के कारण सडक से हजारों वाहन कम हुए हैं जो प्रदूशन का और जाम का कारण बनते थे। साथ कि मेट्रो सर्विसिज के विस्तार के लिए मेक इन इंडिया भी उतना ही महत्वपुण है। मेक इन इंडिया से लागत कम होती हैं, विदे से बुद्रा बचती हैं और देश में ही लोगों को जादा से जादा रोजगार मिलता है। रोलिंग स्टॉक के मानकी करण से जहां भारतिय मैनुफेक्टरस को फाइदा हुआ है, वहीं हर कोच की लागत अब बारा करोर से घट कर आठ करोर पहुँच गई है। साथियों, आज चार बड़ी कमपनियां देश में ही मैट्रो कोच का निर्वान कर रही हैं। इससे मेकिन इंडिया के साथ ही आत्म निर्भर भारत के अभियान को मदद मिल रही हैं। साथियों, आधुनिक से आधुनिक तक्रिक का इस्तमाल ये समय की मांग है। अभी मुझे बीना ड्राइवर के चलने वाली मेट्रो रेल का उद्गाटन करने का आउसर मिला है। आज इस उपलब्दी के साथ ही हमारा देश दुनिया के उन चुनिंदा देशों में शामिल हो गया है जहां इस तरह की सुविदा है। आज मेट्रो रेल में 130 मेगावर्ट सालर पावर का इस्तमाल किया जा रहा है। जिसे बढ़कर 600 मेगावर्ट तक ले जाने का इरादा है। आर्टिफिशल इंटलिजेंस उसका उप्योग करते हुए आर्टिफिशल इंटलिजेंस प्लेटफॉर्म और स्क्रीनिंग दरवाजे इन आधुनिक तक्रीकों पर भी काम तेजी से चल रहा है। साथियों, आधुनिक करन के लिए एकी तरह के मानक और सुविधाये उप्लब्द कराना बहुत जरूरी है। राष्ट्रियस तर पर कॉमन मोबिलिटी कार्ड इसी दिशा में एक बड़ा कदम है। कॉमन मोबिलिटी कार्ड का लक्ष बिलकुस पस्त है। आप जहां कहीं से भी यात्रा करें, आप जिस भी पबलिक ट्रांस्पोर्ट से यात्रा करें, ये एक कार्ड आपको इंटेग्रेटेड एक्सेस देगा। यानि एक कार्ड ही हर जगह के लिए परियाप्त है। ये हर जगह चलेगा। साथियों मैट्रो के सफर करने वाले जानते हैं किस तरह अक्सर सिर्फ एक टोकन लेने के लिए कितनी कितनी देर लाइन में लगे रहना होता है। दफ्तर या कॉलेग पहुँचने में देर हो रही हैं और उपर से टिकेट के परिशानी मैट्रो से उतर भी गए तो बस का टिकट आज जब हर किसी के पास समय की कमी है तो रास्तों में समय नहीं गवाएं जा सकता। एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए इसी दिक्कत है अब देश के लोगों के सामने रुकावट न बने हम इस दिशा में काम कर रहे हैं। सात्यों देश के सामर्थव और संसाधनों का देश के विकास में सही इस्तिमाल हो यह हम सभी की जिम्मेदारी हैं। आज तमाम व्यवस्ताओं को एक्रुट करके देश की तांकत को बढ़ाया जा रहा है। एक भारत स्रेश्ट भारत को मजबूत किया जा रहा है। वन नेशन वन मोबिलिटी कार की तरह ही बीते वर्षों में हमारी सरकार ने देश की व्यवस्ताओं का एकिकर्ण करने के लिए अनेक काम किये हैं। वन नेशन वन फास्टेक्स ने देश भर के हाइवे पर ट्रेवल सीमलेस हुआ, अनावश्यक रोक टोक रुकी हैं, जाम से मुक्ती मिली हैं, देश का समय और देरी से होने वाला नुक्षान कम हुआ है। वन नेशन वन टैक्स यानि जीएश्टी ने देश भर में टैक्स का जाम समाप्त हुआ है, डारेक्ट टैक्स से जुड़ी ववस्ता एक जैसी हुई है। वन नेशन वन पावर ग्रीड इससे देश के हर हिस्से में परियाप्त और निरंतर बिजली की उपलबता सुनिस्चित हो रही है। बिजली का नुक्षान कम हुआ है। वन नेशन वन गैस ग्रीड इससे समंदर से दूर देश के उन हिस्सों को सीमलेस गैस कनेक्टिविटी सुनिस्चित हो रही है। जहां गैस आधारी जीवन और अर्थ बगता पहले सपना हुआ करता था। वन नेशन वन हेल्थ एंशरंस स्कीम याने आईश्मान भारत से देश के करोलो लोग एक राज्य में ही नहीं बलकि पूरे देश में कहीं भी इसका लाब ले रहे हैं। वन नेशन वन राशनकार इससे भी एक स्थान से दूसरे स्थान जाने वाले नागरीकों को नया राशनकार बनाने के चक्करों से मुक्ति मिली हैं। एक राशनकार से पूरे देश में कहीं भी सस्ते राशन की सुविदा संभव हो पाए हैं। इसी तरह नए कुरुशी सुधारों और इनाम जैसी व्यवस्ताओं से वन नेशन वन एग्रिकल्चर मार्केट की दिशा में देश आगे बढ़ रहा है साथियों देश का हर छोटा बड़ा शहर 21 सदी के भारत की अर्थे व्यवस्ता का बड़ा सेंटर होने वाला है हमारी दिल्ली तो देश की राजधानी भी है आज जब 21 सदी का भारत दुनिया में नई पहचान बना रहा है तो हमारी राजधानी में वो भव्यता रिफ्लेक्ट होनी चाहिए इतना पुरारा शहर होने के वज़े से इसमें चुनोतिया जरूर है लेकिन इन चुनोतियों के साथ ही हमें इसको आधुना आधुरिक्ता की नई पहचान भी देनी है इसलिए आज दिल्ली को आधिनुत स्वरूप देने के लिए अनेको प्रयास किये जा रहा है दिल्ली में इलेक्ट्रिक मोबिलिटी को बढ़ाने के लिए सरकार ने इनकी खरीद पर टैक्ष में भी छूर दी है दिल्ली की सैक्डो कोलोनियों का नियमिते करण हो या फिर जुग्यों में रहने वाले परिवारों को बहतर आवास देने का प्रयास दिल्ली की पुरानी सरकारी इमारतों को आज की जरुरत के अनुसार एन्वार्मेंटरल फ्रेंडली बनाये जा रहा है जो पुराना इंफास्टेक्टर है उसको आधुनिक टेक्नलोजी आधारी इंफास्टेक्टर से बढ़ला जा रहा है। साथियों दिल्ली में पुराने टूरिस्ट डेस्टिनेशन के अलावा 21 सदी के नए आकर्शन भी हो। इसके लिए काम जारी हैं दिल्ली इंटरनेशनल कांफरेंस, इंटरनेशनल एग्जिमिशन, इंटरनेशनल बिजनेश टूरिजम इसका आहम सेंटर होने वाला है। इसके लिए द्वारिका में देश का सबसे बड़ा सेंटर बन रहा है। इसी तरह एक और जहां नई संसत भवन के निर्मान का काम शुरू हुआ है वहीं एक बहुत बड़े भारत बंदना पार्क, भारत बंदना पार्क को भी तैयार किया जा रहा है। ऐसे हर काम से दिल्ली वालों के लिए हजारों रोजगार भी बन रहे हैं और शहर की तस्वीर भी बदल रही है। दिल्ली को और आधुनिक बनाएंगे। एक बार फिर नई सुभिधाओं के लिए मैं देश को भी और दिल्ली वासियों के भी बहुत बहुत बढ़ाई देता हूं। धन्यवाद।